अगर ये चुनाफ जीत गए इनोंने बीजेपी का एक नेतनी छोड़ा अडवानीची की राजनीती खतम कर दी इनोंने मुर्ली मनवर जोशी की राजनीती खतम कर दी सुमित्रा महाजन की शिवराज सिंग चोहान जिसने मध्यपरदेश का चुनाव जीत के दिया इन लोगों ने शिवराज सिंग चोहान ने उसको मुख्यमंतरी ने बनाया उसकी राजनीती खतम कर दी वसुंदराराजी की राजनीती खतम कर दी, नौने खटर साथ की राजनीती खतम कर दी, डौक्टर रमन सिंह की राजनीती खतम कर दी, अब अगला किसका नमबर है? योगी अदिट के नात, अगर ये चुनाव जीत गए मेरसे लिखवालत दो महीने के अंदर उत्तर प्रदेश का मुख्य मंत्री बदन देंगे योगी अधित कनाथ की राजनीती खतम करेंगे उनको भी निप्टा देंगे यही तानाशाही है दोस्तों वन नेशन वन लीडर ये चाहते हैं एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा एक ही तानाशाह इस देश के अंदर बचेगा हमारा देश बहुत महान है चार हजार पांच हजार साल पुराना हमारा देश है इसके पहले पिछले चार हजार साल में कई मौक्य आए जब इस देश के ओपर तानाशाहों ने कबजा करने की कोशिश की लेकिन हमारे देश के लोगों ने उन तानाशाहों का तख्ता उखाड के फेक दिया जब जब हमारे देश में ऐसा मौका आया कि ताना शाह ने हमारे देश के ओपर गब्जा करने की कोशिश की इस देश की जनता ने उसका तखता उखाड़ के फेक दिया आज एक ताना शाह इस देश से जनतंतर खतम करना चाहता है आज एक ताना शाह इस देश से लोक्षाही खतम करना चाहता है मैं पूरे तन्मन धंसे लड़ रहा हूँ संगर्श कर रहा हूँ उस ताना शाह के खिलाव 140 करोड लोगों का साथ चाहता हूँ मेरे अकेले के करने से नहीं होगा 140 आज मैं आप लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ 140 करोड लोगों से 140 करोड लोगों से भीख मांगने के लिए आया हूँ मेरे देश को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को बचा लो मेरे भारत वर्ष को तो मैं लोगों को देश के लोगों को अगा करना चाहता हूं मोदी जी अपने लिए वोट नहीं मांग रहे मोदी जी अमिच्छा को प्रधान मंत्री बनाने के लिए वोट मांग रहे मैं पूछना चाहता हूं मोदी जी से और अमिच्छा जी से ये मोदी की गारंटी पूरी कौन करेगा क्या हम इच्छा मोदी की गारंटी पूरी करेंगे जब आप अगर जो जो वैसे तो मेरे को लगता है मैं भी आउगा उसके ओपर मुझे नहीं लगता है इनकी सरकार बन रही है लेकिन जो जब बेज़ बीजैपी को वोट देने जाएं वो ये सोच के जाना कि आप मोदी जी के नाम पर वोट नीं दे रहें आप अमिच्छा के नाम पर वोट दे. अब एख खुश खब्री है अगरों के लिए अब एक खुश खबर ही है, सब को बता दे ना जो मैंने बाते कही है, बड़ी सोच समझ के कही है, वहां बैठके यही सोच रहा था 50 दिल से, दोस्तों पूरे देश के मेरे को बाहर निकले वे 20 घंटे हो गए, इन 20 घंटों के अंदर भी मैंने रात भर मैं जन्ता से बात कर र रहा था, रात को आंधी आई दी, पिछले 20 घंटे में मैंने जो बातचीत करी है, कई बड़े-बड़े एक्सपर्ट से बात की, चुनाव विशलेशकों से बात की, सेफरोजिस्क से बात की, जन्ता से बात की, फोन पे लोगों से, मेरा अपना आंकलन है कि चार जून के बाद इनकी सरकार नहीं बंगरी, मोगी सरकार नहीं है, एक और पॉइंट है, जब मैं जेल के अंदर था, तो कुछ लोगों ने यह मुद्दा उठाया, केजरिवाल सी एंपद से स्तीफा क्यों नहीं देता, केजरिवाल को कभी किसी पद का लालच नहीं हुआ, मैं अब मंत्री, मुख्य मंत्री, परदान मंत्री यह सब बनने नहीं आया, इंकम टैक्स में कमिशनर की नौकरी करता था, कमिशनर की नौकरी छोड़के दिल्ली की जुगियों के अंदर, एक नी, दो नी, तीन नी, दस साल तक मैंने दिल्ली की जुगियों के अंदर कांग किया है, सुन्दर नगरी और नंदर दिल की जिलियों पर इंकम टैक्स कमिशनर की नौकरी छोड़के जब मेरे को दिल्ली की जंता ने पहली बार सीम बनाया असूलों के ऊपर 49 दिन के अंगर सीम पत्से स्टीफा दे लिया था एक चपरासी की नौकरी कोई नहीं छोड़ता सीम बनने के लिए लोग अपना दाया हाथ कटाने के लिए तयार होते हैं मैंने खुद से अपने आप सीम की कुर्सी को लात मार दी थी उननचास दिन के अंदर मेरे लिए सीम पत्स इंपोर्टन नहीं है आज मैंने CM पत्से इस्तिफा क्यों नहीं दिया जेल जाने के बाद दोस्तों पिछले 75 साल में भारत वर्ष में इतने राज्यों के चुना हुए इतने राज्यों के चुना हुए दिल्ली के अंदर सबसे एतिहासिक बहुमत से आम आदमी पार्टी जीती 55-56 परसेंट वोड एक बार 67 सीट एक बार 62 सीट इतने भारी बहुमत से आज तक कोई राज्यों की सरकार 75 साल में नहीं जीती इतने भारी बहुमत से जीतने के बागजूद जूटा केस अब उनको पता है वो हमें हरा नहीं सकते दिल्ली के अंदर उन्हें पता अगले 20 साल तक दिल्ली में आमादमी पार्टी को कोई नहीं रा सकता तो उन्होंने एक शड्यंत्र रचा राजनेतिक शड्यंत्र रचा केजरिवाल को जूटे केस में जेल भेज दो केजनिवाल को इस्तीफा देना पड़ेगा केजनिवाल की सरकार गिर जाए उन्होंने ये शट्यंत्र रचा मैंने का मैं भी इस्तीफा नहीं दूंगा तुम अगर तुम अगर जनतंत्र को जेल में कैद करोगे तो जनतंत्र जेल से चला के दिखाएंगे दोस्ते सरकार भी जेल से चलाके दिखाएंगे कता इस्तीफा तुम्हारे ट्रैप में फसने वाले नहीं हैं यह अगर हिमन्त सुरेन साब को भी स्तीफा नहीं देना चाहिए था जेल से सरकार चलानी चाहिए अगर हमने स्तीफा दे दिया यह तो बड़ा च्छा इनके लिए है जिस राज्य के अंदर यह चनाव हारेंगे उसके मुक्यमंतरी को पकड़ की जेल में डाल दो सरकार गिरा दो आज मैं अगर दिल्ली की जेल के अंदर रहके दिल्ली की जेल से स्तीफा नहीं दे रहा वो इस ताना शाही के खिलाफ संघर्ष कर रहा हूं इसको समझ लेना है केज रिवाल को किसी पद का लालच नहीं है सौ सीएम की कुर्सी देश के नाम कुर्बान है मुझे पदा चला मेरे जेल जाने से बहुत लोग भावो क्यों खासकर मेरी माँ बहने महिलाएं बहुत रोई कई उन्हें बहुत मन्यते मांगी मैं सब का बहुत बहुत शुक्रियादा करना चाहता हूं जिन लोगों ने अपनी दुआएं करोडों करोडों लोगों ने अपनी दुआएं भेजी हैं पूरी दुनिया भर से करोडों लोगों ने दुआएं भेजी मेरी प्रभो से इच्छा है भारत मता की